वन आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है 1 नवंबर 2023 का होमवर्क सेट नंबर 6, जो कि बिहार पुलिस के लिए मैं डेली होमवर्क आप सबको देता हूँ। इसी होमवर्क पे रात में आपका 9 बजे टेस्ट होता है। तो चलिए आज के होमवर्क को आप सब देख लीजिए एक एक करके। तो ये है होमवर्क सेट नंबर 6 1 नवंबर 2023 का। पहला सब्जेक्ट है साइंस। साइंस में आप तीनों साइंस करेंगे, यानी फिजिक्स में आप करेंगे पल्लवन, पृष्ठ तनाव, सयनता। केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में क्या करेंगे, रसायन में ऑक्सीकरण एवं अपकरण, और बायोलॉजी में करेंगे जीव विज्ञान यानी प्रदूषण। ठीक है, ये तीनों आपको करना है। इसका टेस्ट होगा रात में 9 बजे, जैसा कि मैं आप सबको बता चुका हूँ। एक एक करके मैं आपको करवाते जा रहा हूँ। और ये आपको जो करना है, सोर्स कौन सा इस्तेमाल करेंगे, तो ब्लू वाली जो लूसेंट होती है उसी से आप करेंगे। बाकी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको टेस्ट में दे दूंगा। चलिए बढ़ते हैं दूसरे सब्जेक्ट की ओर। चलिए दूसरा सब्जेक्ट है आपका पॉलिटी यानी राज व्यवस्था। इसमें आप कल का ही टॉपिक करेंगे संघीय संसद। ठीक है, उसमें कल मैं लोकसभा से बहुत ज़्यादा प्रश्न आप सबको दिया था। आज के टेस्ट में राज्यसभा से प्रश्न रहेंगे, तो अच्छे से आप देख लेंगे। तीसरा है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में हम सब दोनों ज्योग्राफी करेंगे, यानी भारत का भूगोल भी और विश्व का भूगोल भी। तो भारत का भूगोल में करेंगे आज भारत की जलवायु, बहुत बड़ा चैप्टर है तो 1 से 2 दिन ये चलेगा। विश्व का भूगोल में करेंगे विश्व की प्रमुख जल संधि, ये आज आपको ख़त्म कर लेना है। जल संधि वाला ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, लेकिन भारत का भूगोल में भारत का जो जलवायु है ये शायद अगले दिन जो होमवर्क सेट मिलेगा आपको, सेट नंबर 7, उसमें भी रहेगा। नेक्स्ट सब्जेक्ट देखते हैं, चौथा इकोनॉमिक्स। तो कल मैंने इकोनॉमिक्स का एनसीईआरटी आधारित इकोनॉमिक्स का सेट नंबर 6 डाला है, आपको वही करना है, उससे आज प्रश्न होंगे। और आज शायद सेट नंबर 7 आ जाएगा, तो ये अगले टेस्ट में होगा। तो इकोनॉमिक्स वाला जो एनसीईआरटी सीरीज है उसमें बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं। जब आ जाएगा एग्जाम में प्रश्न उसके बाद मैं मैच कर दूंगा, आप देख लीजिएगा। अभी आप नहीं देख रहे हैं, उसको इग्नोर कर रहे हैं, कर लीजिए, लेकिन उससे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा आएगा, इसलिए आप अच्छे से उसको देख लें। पांचवा है हिस्ट्री, इतिहास। इतिहास में 2 दिन पहले से ही गवर्नर जनरल चल रहा है, आज भी आपका गवर्नर जनरल ही रहेगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा चैप्टर है, तो 1-2 दिन में ख़त्म होने वाला है नहीं। तो 2 दिन हो चुका है और 1-2 दिन चलेगा ये गवर्नर जनरल। तो आधुनिक इतिहास में करेंगे गवर्नर जनरल। ये दो सब्जेक्ट की अगर बात करें तो 6 नंबर है करंट अफेयर्स। इसमें मेरे वीडियो से करेंगे रिवीजन क्लास नंबर 6, जिसमें आपको करंट अफेयर्स मिलेगा कौन से महीने का, तो मार्च महीने का मिलेगा। आप अच्छे से देख लेंगे, रिवीजन क्लास करके प्लेलिस्ट बना होगा, 20 वीडियो है, अगर आप देख लिए अच्छे ढंग से करंट अफेयर्स आप याद कर लिए, उसका पीडीएफ निकालवा के याद कर लिए, तो आपके एग्जाम निकलने की प्रतिशत जो है वो बढ़ जाएगी। सातवां है सबसे मोस्ट एनसीईआरटी साइंस, जिसका वीडियो आज से शायद आना शुरू हो जाएगा। तो मेरे वीडियो से आपको करना है एनसी एनसीईआरटी आधारित साइंस प्रश्न और उत्तर का सेट नंबर नौ। कल सेट नंबर आठ दिया थे, आज सेट नंबर नौ रहेगा। आपको अच्छे ढंग से याद कर लेना है। अगर आप सीक्वेंस में पढ़ेंगे, टॉपिक वाइज करते जाएंगे और रात में टेस्ट देंगे, ये रेगुलर अगर तीस दिन तक फॉलो कर लिए तो आपकी एग्ज़ाम निकलने की कैपेबिलिटी वो अधिक हो जाएगी, बहुत हद तक चांस बन जाएगा आपका एग्ज़ाम निकलने का। तो प्लीज़ अच्छे ढंग से आप टॉपिक को करेंगे और रात में इसी टॉपिक पे, सेम टॉपिक पे टेस्ट होता है रात नौ बजे, ठीक है, तो आप उसको देंगे। चलिए, होमवर्क सीरीज पसंद है तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर लीजिएगा। इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिल जाता है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां से जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट कोई भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, उसका कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगना है। चलिए ठीक है, thank you so much, bye bye and take care.